आज हम डोनट बनाएँगे तो इसके लिए एक बाउल रख लिया है और उसके ऊपर सीवर। तो अब इसमें दो कप मैदा, टू टेबलस्पून मिल्क पाउडर, साथ ही one by eight teaspoon salt और one by eight teaspoon baking powder. अब इसे अच्छी तरह से हम छान लेंगे। छानने के बाद शुगर पाउडर डालेंगे जो कि ढाई टेबल स्पून है, साथ ही वन टीस्पून इंस्टेंट यीस्ट। अब एक दूसरे बाउल में दो अंडे, आधा कप दूध और थोड़ा सा वैनिला एसेंस, इन्हें हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब जो मैदा है बाउल में, उसमें अब हम धीरे धीरे मिलाएँगे और किसी भी स्पैचुला से अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे। इसके बाद ही हमें इसे डो बनाना पड़ेगा। तो इस तरह से हो जाने के बाद मैंने यहाँ ब्लेंडर लिया है, आप चाहे तो हाथों से भी कर सकते हैं। तो हाथों में थोड़ा चिपचिपा रहता है, इसलिए मैंने इसे ब्लेंडर से किया है पहले, लेकिन बाद में मैंने हाथों से भी किया है। करीब 10-15 मिनट के बाद ढाई टेबलस्पून बटर भी मिलाया और फिर से ब्लेंडर से मैंने थोड़ी देर और ब्लेंड किया ताकि ये इसमें अच्छी तरह से पकड़ ले, ये बटर सब अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। उसके बाद मैंने इसे थोड़ा स्टिकी लगा, इसलिए मैं थोड़ा सा और मैदा, करीब वन बाई फोर कप मैदा मुझे और लगा, तो इसे अच्छी तरह से मैंने फिर से इसे डो के रूप में बना लिया है। तो इस तरह से इसका टेक्सचर आया है, बहुत ही सॉफ्ट बना है। तब हम इसे बाउल में क्लिंग फिल्म लगा करके हटा के रख देंगे करीबन 10 मिनट। और अब 10 मिनट हो गए हैं तो इसे बेलेंगे। अब इसे निकाल लेते हैं थोड़ा मैदा छींटने के बाद, ताकि ये नीचे से पकड़े नहीं, इसलिए मैंने नीचे डाला है। और अब जो बेलन है उसको उसके ऊपर रखेंगे तो भी वो चिपकेगा, इसलिए थोड़ा सा और मैदा मैंने इसके ऊपर छींट दिया है। अब इससे हम फिर से बेलेंगे और बेलने के बाद किसी भी कटर से राउंड शेप जिससे मिलता हो उससे करेंगे। मैंने यहाँ कुकी कटर लिया है तो थोड़ा थिक बेलेंगे। तो अब कुकी कटर से इस तरह से काट लेंगे और जो सेंटर पोर्शन है उसको मैंने नोज़ल से कट किया है। तो इस तरह से काट के हटाने के बाद बाकी doughnuts को भी हम हटा लेंगे काट करके। और अब इस तरह से काटने के बाद जो इसके साइड से जो निकाला हुआ भाग है इसको फिर से हम अच्छी तरह से हम हाथों से बॉल जैसा बना लेंगे और इसको फिर से बेलेंगे। ये प्रोसेस हमें तब तक करना है जब तक ये डो पूरा ख़त्म ना हो जाए। अब इस तरह से फिर से बेलेंगे और बेलने के बाद फिर से इसी तरह से थिक बेलना है, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं। इस तरह से पूरा doughnuts तैयार है और इसे एक भीगे कपड़े से करीबन आधा घंटा 45 मिनट्स करीब हमें रखना पड़ेगा रेस्ट होने के लिए।
अब एक कढ़ाई में वेजिटेबल ऑयल डालते हैं और मीडियम टू लो फ्लेम में ही हमें इसे पकाना है। तो लो लो और मीडियम के बीच में आप रख सकते हैं। इसे बहुत ही धीरे धीरे पकाना है, नहीं तो ये अंदर से कच्चा रहेगा। तो इसलिए मैंने बहुत ही लो फ्लेम में रखा है, लो और मिडिल के बीच में करीबन। तो इस तरह से एक सप्ताह जब हो जाती है तो उसे फ्लिप करेंगे और दोनों सब सतह को अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। तो थोड़ा समय लगता है ये पूरा doughnuts तैयार होने में, क्योंकि ये थोड़ा मोटा रहता है। तो इस तरह से प्रिपेयर हो जाने के बाद हम इसे एक प्लेट में हटा लेंगे। इसी तरह बाकी सभी doughnuts को तैयार कर लेंगे। ये मैंने 200 ग्राम white compound लिया है, जिसको डबल बॉइलिंग मेथड से मेल्ट करना है। तो इसे मेल्ट कर लेंगे इस तरह से। और दूसरी तरह मैंने black compound को भी मेल्ट करके रख लिया है। ये हमारे जो तैयार किए गए doughnuts है वो है, अब इन्हें डेकोरेट करते हैं। तो जो black compound है उसमें डिप करने के बाद इसको प्लेट में हटा लेंगे। तो मैंने black compound में भी डिप किया है, साथ ही white compound जो है उससे भी डिप किया है। और थोड़े से चॉकलेट्स को, जो मेल्टेड chocolate है, इसको मैंने पाइपिंग बैग में भी हटा लिया था, वाइट को भी हटाया है और ब्लैक को भी। तो उसी से डेकोरेशन करना पड़ेगा। तो इस तरह से कर लेंगे। और थोड़े से doughnuts जो हैं उसको जो मेल्टेड white compound है उसमें भी डिप कर लेंगे। और उसके ऊपर भी इसी तरह से पाइपिंग बैग से या फिर आप चम्मच से भी कर सकते हैं, स्पून की सहायता से भी आप इस तरह से डेकोरेशन कर सकते हैं। तो बस इसी तरह से सारे doughnuts मैंने तैयार कर लिए हैं। सारे doughnuts तैयार हो जाने के बाद इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, ये खुद सेट हो जाता है। तो ये इस तरह से इसका लुक है। थोड़े स्प्रिंकलर्स थे उसको भी मैंने इसमें डाल दिया है ऊपर से। और देखिए बहुत ही टेस्टी और क्रंची doughnuts तैयार हैं। तो अब इसे टेस्ट करके देखते हैं। देखिए इसके अंदर का जो टेक्सचर है बहुत ही अच्छा आया है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें दीजिएगा। Thank you.